हेलो दोस्तों, welcome to inclusive study centre. इस वीडियो में मैं M P P C S 2022 का जो पेपर हुआ है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं और किस तरीके का पेपर आया है, इसके साथ साथ कितनी एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आप इस वीडियो को। अगर आपको मेरा इनिशिएटिव अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। अगर आपको ये पेपर की पीडीएफ चाहिए तो जो मेरा टेलीग्राम ग्रुप है Inclusive Study Center, मैं दोबारा आपको बता दूँ, Inclusive Study Center पर आपको इसी नाम से, जिस नाम से चैनल है उसी नाम से मेरा टेलीग्राम ग्रुप है Inclusive Study Center पर आपको जाके इस पेपर की पीडीएफ मिल जाएगी। तो आप वहाँ पर जाके इसके पेपर की पीडीएफ ले सकते हो। तो ये गाइज एक इन्फॉर्मेशन है, अगर आपको पेपर की पीडीएफ चाहिए तो। ये जनरल स्टडी पेपर वन है आपका और दो सौ मार्क्स का पेपर होता है, ये आपको पता है। और इसके बाद सी सेट का भी पेपर होता है जिसमें तैंतीस परसेंट आपके मार्क्स लाने होते हैं और उसकी कोई नेगेटिव मार्किंग उसमें होती नहीं है। इसके साथ साथ और वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग आपका पेपर होता है। अब जैसे पेपर के क्वेश्चन को देख लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चन आए हैं। हम कुछ क्वेश्चन को देखेंगे फिर हम कट ऑफ को दे-, देखेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन तो बहुत ही आसान आए हैं, कुछ क्वेश्चन थोड़े से टफ लेवल के भी आए हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, इसमें ये हिंदी मीडियम का है और ये इंग्लिश मीडियम में दे रखे हैं, तो इसलिए आप देख सकते हैं दोनों को। पहले जो क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन में ये कह रहा है कि जो ई गवर्नेंस है उसके आपको अप्रोप्रिएट उसको, उसको डिस्कशन करना है, किस तरीके से डिस्क्राइब करना है। तो इसका ऑप्शन हमारा जो सी है वो बिल्कुल करेक्ट है कि to provide technolo-, technology driven governance, ये हिंदी में जिसको कहते हैं तकनीकी आधारित शासन की व्यवस्था देना, ये बिल्कुल सही इसका आंसर है। और इसे हम पाँच में देख लेते हैं, इसमें ये ई गवर्नेंस ई कॉमर्स के बारे में बता रहा है कि, कि जो कहते हैं which dimensions of e commerce beyond the boundary of country, इस तरह से कुछ दे रखा है, थोड़ा सा आप इसमें देख लेना, थोड़ा सा कटा हुआ है। जैसे कि हिंदी में यहाँ पर लिखा हुआ, इसका जो आंसर है वो सी है इसका आंसर। अब हम बात कर लेते हैं जैसे कि इसका जो आंसर है, अ, ये आपको पीडीएफ में बिल्कुल करेक्ट सही मिल जाएगा। यहाँ जैसे झटमा देख सकते हैं कि, अ, एडवांटेज कौन सा नहीं है रोबोट का, तो इसमें जो है कि कोई जॉब को रिप्लेस कर सकता है, ये डिसएडवांटेज है हमारा। तो इस टाइप तरीके से क्वेश्चन दे रखे हैं। वैसे ये अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर तीसवा, तीस, तीनों क्वेश्चन को देख सकते हैं, इसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार इस टाइप का क्वेश्चन आया हुआ है। जैसे कि सोशल मीडिया का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन क्या होता है उसके बारे में आपको बताना है। फीचर ऑफ साइबर सिक्योरिटी ये क्या है, इसमें तीनों आपके सही हैं कि डी ऑप्शन आपका ऑप्शन हो जाएगा। तो इस तरीके से पेपर आया, कंप्यूटर पर का-, काफ़ी क्वेश्चन आपको पता आते ही आते हैं यूपीपी एमपीपीसीएस के अंदर। तो इसको आप देख सकते हैं गाइस। मैं सारे क्वेश्चनों को अगर मैं डिस्कस करूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा।
जैसे कि इसमें एक क्वेश्चन देख देख सकते हैं यहाँ पर कि किस मिनिस्ट्री ने सौभाग्य योजना लेके आई थी, जिसका आपको बहुत आसान आंसर है बी, मिनिस्ट्री ऑफ पावर। और इसके साथ एक और बहुत आसान क्वेश्चन सत्रहवां, जिसमें ये लिखा हुआ है कि present chief of army staff कौन है, मनोज पांडे, आपको पता है इसके बारे में। जैसे कि अगला क्वेश्चन है बीस में देख लेते हैं कि किसको फीफा का गोल्डन बॉल मिला है, तो आपको पता है इसके बारे में लियोन मेसी को मिला है। और ये चीज़ें हो गई हैं आपकी। तो इतना टफ क्वेश्चन एक बार देखने को नहीं मिला है, लेकिन आप कहने का मतलब ये कुछ क्वेश्चन तो टफ थे, लेकिन अगर आपने थोड़ी भी मेहनत की है तो आप आराम से पेपर को कर सकते थे। और ख़ास बात ये है कि जो मध्य प्रदेश स्पेशल के क्वेश्चन जो हर बार काफ़ी पूछे जाते हैं और इस बार भी वो भर भर के पूछे गए हैं, तो ये एक अच्छी बात है इसके लिए। जैसे अगला हम क्वेश्चन देख लो छब्बीसवां, तो यहाँ पे जैसे इसमें लिखा हुआ है कि कोई फर्स्ट कोई ऐसा जो नेशनल पार्क है वो जिसमें ऑफिशियली इंट्रोड्यूस किया गया मस्कोट, जिसका क्या नाम है, भूम सिंह द बारहसिंगा, इसको आपको पता है कान्हा नेशनल पार्क है। बहुत सिंपल है चीज़ें भी, इस टाइप के क्वेश्चन जो करंट अफेयर के हैं वो आपको अपने ऑलरेडी कर रखे होंगे। अब गाइस हम बात करते हैं कट ऑफ की। अगर आपको पूरा पेपर देखना है ना, पूरा पेपर इसको मैं देख लेना, और मेरे जो पी टेलीग्राम ग्रुप पर मैंने इसको पोस्ट कर दिया है। जैसे एक क्वेश्चन यहाँ देख लेना, आयुष का मतलब क्या है, बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा इन्होंने, तो इस टाइप से भी क्वेश्चन उन्होंने पूछे, इसके ए इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। और अगला क्वेश्चन था कि इति ताई, इति ताई जो है आपको पता है किससे संबंधित है, वो कैडमियम से संबंधित है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी इन्होंने देखने को मिले हैं। तो साइंस से भी कुछ आसान क्वेश्चन देखने को मिले, लेकिन यही वजह है पेपर की जो पीडीएफ जो कट ऑफ है वो इतनी कम नहीं जाएगी। जहाँ तक मेरा एनालिसिस है, पिछली बार पेपर की जो कट ऑफ थी वो एक सौ बावन तिरपन के आसपास गई थी, लेकिन इस बार क्योंकि पेपर का पैटर्न थोड़ा सा पिछली साल की तुलना में टफ आया है और नंबर ऑफ एस्पिरेंट जो पार्टिसिपेट करने वाले थे एग्जाम में उनकी संख्या भी कम थी, और यही वजह है गाइज कि पेपर की जो कट ऑफ है इस बार पिछली बार की तुलना में थोड़ी सी कम जाएगी। नेगेटिव मार्किंग इस पेपर में है नहीं। जिनकी जनरल कैटेगरी की हम बात कर रहे थे उससे आप अंदाज़ा लगा लेना, और हम जितने जितने भी आपके मार्क्स बन रहे हैं उसको आप कमेंट में करके बताना हमें, उसके हिसाब से हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से कट ऑफ जा सकती है। हम और अच्छे से आपको बाद में एनालिसिस करके बताने वाले हैं जब ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी। अभी की तारीख में फ़िलहाल में जो जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो 140 से लेके 145 के बीच में जा सकती है, इससे कम ही हो सकती है, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी। 145 हाईएस्ट कट ऑफ है, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाली। जनरल मेल की कट ऑफ बता रहा हूँ मैं आपको। तो ये मेरी तरफ से गाइज एक स्मॉल इन्फॉर्मेटिव वीडियो था आपके लिए। अगर आपको इस पेपर की पीडीएफ चाहिए तो मेरे जो टेलीग्राम ग्रुप है Inclusive Study Center, उस पर जाके आप ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ से आपको पेपर की पीडीएफ मिल जाएगी। धन्यवाद गाइज, नमस्कार।